Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपके अपने इंग्लिश एजुकेटर, और आज हम कंटिन्यू करेंगे class 12 की जो Flamingo बुक है उसका फोर्थ Chapter the rattrap, और आज मैं उसका स्टार्ट करूंगी पार्ट 2। अगर आपने मेरा पार्ट 1 नहीं देखा है तो आप जल्दी से जाइए पार्ट 1 देखिए, क्योंकि इसमें हम हमारा पार्ट 2 कंटिन्यू करने वाले हैं। जब हमने पार्ट 1 एंड किया था तो हमने यहाँ पर एंड किया था कि वो जो आयरन मिल के ओनर है, आयरन मास्टर, वो देखते हैं इस rattrap सेलर को कि वो वहाँ पर उनकी फर्नेस के सामने सो रहा है। तो वो गलती से उसको, अ, ये सोचने लगते हैं कि ये कौन है, तो वो गलती से कंफ्यूज हो जाते हैं। उन्हें लगता है कि वो जो rattrap सेलर है वो कोई rattrap सेलर नहीं बल्कि उनका कोई पुराना फ्रेंड है। तो वो उससे पूछते हैं, अरे तुमने अपनी हालत ऐसे कैसे बना के रखी है, तुम तो मेरे भाई फ्रेंड हो। तो rattrap सेलर बहुत स्मार्ट प्ले करता है और वो उनको नहीं बताता है कि मैं आपका फ्रेंड नहीं हूँ, क्योंकि उसको लगता है कि ये तो बहुत अमीर इंसान है, ये तो बहुत वेल्दी इंसान लग रहा है, जेंटलमैन है, तो ये मुझे कुछ क्रोनर्स यानी कुछ पैसे दे देगा। तो वो उनसे कहता है हाँ हाँ मुझे पता है, मेरे साथ चीज़ें बहुत डाउन हिल चली गई, मेरे साथ चीज़ें डाउन हिल चली गई यानी मेरे साथ चीज़ें बैड टू वर्स्ट हो गई, बद से बदतर हो गई, इसलिए मेरी ये हालत है, मैं फटे पुराने कपड़े पहन के यहाँ पर बैठा हुआ हूँ, तो मेरी हालत ख़राब है। तो ये उसने बताया उस आयरन मास्टर को जो कि उस आयरन मिल का ओनर था। सो अब कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं कि आगे क्या है। You should not have resigned from the regiment, said the iron master. Regiment क्या होता है? यूनिट इन द आर्मी और डिफेंस फोर्सेस, यानी जो इंसान आर्मी में है या कुछ डिफेंस फोर्सेस में, उसे हम रेजिमेंट कहते हैं। तो जो आयरन मास्टर हैं वो गलती से इस rattrap सेलर को अपना कोई पुराना आर्मी का फ्रेंड समझ रहा है, ओके? और क्योंकि इसने ऐसे अंधेरे में तीर मार दिया, तुक्का मार दिया और आयरन मास्टर से कह दिया rattrap सेलर ने कि हाँ मेरे साथ चीज़ें बहुत बद से बदतर हो गई, डाउनहिल चली गई, इसलिए मेरी ये हालत है। तो आयरन मास्टर जो कि ओनर है फैक्ट्री के, वो बोलते हैं इससे कि तुम्हें रेजिमेंट से रिज़ाइन नहीं करना चाहिए था, यानी कि आर्मी फोर्सेस से रिज़ाइन यानी इस्तीफ़ा नहीं देना चाहिए था। That was the mistake. If only I had still been in the service at that time, it never would have happened. Well, now of course you will come home with me. तो आयरन मास्टर बोलते हैं इससे कि अगर मैं उस टाइम रेजिमेंट में होता, सर्विस कर रहा होता, तो मैं कभी तुम्हें ऐसा नहीं करने देता कि तुम यहाँ से रिज़ाइन कर दो यानी इस्तीफ़ा दे दो। तुमने ऐसा किया इसलिए ऐसा हो गया तुम्हारे साथ, चलो अब कोई बात नहीं, अब जो हुआ सो हुआ, अब तुम मेरे साथ मेरे घर चलोगे। तो जो आयरन मास्टर है वो इस rattrap सेलर को अपने घर आने के लिए इन्वाइट करें, क्योंकि उन्हें लगता है ये उनका वो पुराना फ्रेंड है। To go along up to the manor house and be received by the owner like an old regimental comrade, that however did not please the tramp. Manor house क्या होता है? A large country house, एक बड़ा सा घर, बंगला। कॉमरेड यानी कि अ फेलो सोल्जर, यानी कि कोई आर्मी का सोल्जर।
तो क्योंकि ये जो आयरन मास्टर था ये पहले क्या रह चुके हैं, कोई आर्मी के सोल्जर रह चुके हैं और अपने अपने और इस rattrap सेलर को भी वो आर्मी का सोल्जर ही गलती में कंफ्यूजन में समझ रहे हैं। तो आयरन मास्टर को ये आइडिया बिल्कुल अच्छा नहीं लगा कि ऑलरेडी मैंने पैसे चुराए हुए हैं किसी के, मैं चुपचाप भागने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन ये तो एक ओल्ड सोल्जर और अपने एक बड़े से बंगले में मुझे ले जा रहे हैं, हो सकता है मैं फंस जाऊँ, हो सकता है इस तक खबर पहुँच जाए कि मैंने चोरी करी तो ये तो फंस गया। तो इसको ये प्लीज़ नहीं करा आइडिया, इसको अच्छा नहीं लगा कि मुझे बोल रहा है अपने घर जाने के लिए, तो उनको ये, अ, rattrap सेलर को सुनकर ये अच्छा नहीं लगा। No, I couldn't think of it, he said, looking quite alarmed. Alarmed यानी कि फ्राइटेंड। तो उसने अपने आप, उसने बोला कि नहीं नहीं मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकता, क्योंकि वो बहुत डर गया था कि मैं पैसे चुरा के आया हूँ और सोल्जर के घर पे मुझे इन्विटेशन मिल रहा है। तो उसने बोला नहीं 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 मैं नहीं चल सकता आपके घर। He thought of the 30 kroner. To go up to the manor house would be like throwing himself voluntarily into the lion's den. तो उसने सोचा rattrap सेलर ने कि एक तो 30 क्रोनर नोट्स मैंने चुरा लिए और फिर सोल्जर के घर पे जा रहा हूँ, तो ये तो वही बात हो गई कि लायन के मुंह में जाना, यानी शेर के मुंह में खुद अपने आप को इन्वाइट करके जाने वाली बात हो गई। तो इसलिए वो ऐसा ही सोच रहा था अपने से। He only wanted a chance to sleep here in the forge and then sneak away as inconspicuously as possible. Inconspicuously का मतलब क्या होता है? इनविजिबल और विच इज नॉट नोटिसेबल. तो यहाँ पे उसका क्या मोटिव था rattrap सेलर का कि वो बस आए और थोड़ी देर फॉर्ज में हीट ले, विंटर का सीजन चल रहा है क्योंकि यहीं, और थोड़ी देर सो के चुपचाप ऐसे निकल जाए कि किसी के नोटिस में ना आए। लेकिन यहाँ तो उल्टा ही हो गया, यहाँ तो सोल्जर के घर पे उसको इन्विटेशन मिल रहा है। The iron master assumed that he felt embarrassed because of his miserable clothing. तो उसने क्या किया, rattrap ने, rattrap सेलर ने मना कर दिया कि नहीं नहीं मैं नहीं चल सकता आपके घर। तो आयरन मास्टर ने सोचा कि शायद ये मेरे घर इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि एम्बैरेस्ड फील कर रहा है, थोड़ी शर्म फील कर रहा है क्योंकि इसने बहुत गंदे से डर्टी फटे पुराने कपड़े पहने हुए हैं। Please don't think that I have such a fine home that you cannot show yourself there, he said. Elizabeth is dead, as you may already have heard. My boys are abroad and there is no more, no one at home except my oldest daughter and myself. तो वो बोल रहा है कि ये मत सोचो। तो आयरन मास्टर ने क्या बोला rattrap सेलर से कि प्लीज़ तुम ऐसा मत सोचो कि हमारा बहुत बड़ा एक बंगला है, मैनर हाउस है और तुमने फटे पुराने कपड़े पहने और तुम प्रेजेंटेबल नहीं दिख रहे हो, तो तुम एम्बेरस मत फील करो, तुम अपना ही घर समझो, तुम आओ हमारे घर। और कहता है कि तुम टेंशन मत लो, एलिजाबेथ इज डेड, यानी इस आयरन मास्टर की जो वाइफ है उसकी डेथ हो गई है। और वो बोलता है तुमने तो सुना ही होगा ना कि मेरी वाइफ की डेथ हो गई है, और जो मेरे बेटे हैं वो अब्रॉड में रहते हैं, यानी फॉरेन कंट्री में रहते हैं, बाहर रहते हैं, और घर में सिर्फ मेरी सबसे बड़ी बेटी ओल्डेस्ट डॉटर है और मैं रहते हैं, यानी हम दोनों घर में सिर्फ अकेले रहते हैं।
We were just saying that it was too bad we didn't have any company for Christmas. तो वो सोच रहा था, वो आयरन मास्टर बोलता है rattrap सेलर से कि ये बहुत आ, हम लोगों के लिए लोनली वाली बात हो गई कि घर पे कोई नहीं है, मेरी वाइफ की डेथ हो गई है, मेरे बेटे अब्रॉड में रहते हैं, तो घर पे सिर्फ मैं और मेरी बेटी हैं और अब क्रिसमस आने वाला है, इतना बड़ा फेस्टिवल आने वाला है, हम लोग अकेले रहेंगे, तो इसलिए बेटर रहेगा कि तुम हमारे साथ क्रिसमस पर आओ तो हम सब साथ में इंजॉय करेंगे। Now come along with me and help us make the Christmas food disappear a little faster. तो वो कहता है अब तुम बस अब ज़्यादा बात मत करो, रैट, अपने rattrap सेलर से बोलता है कि अब तुम बस ज़्यादा मत बोलो, तुम तो बस अब चुपचाप हमारे साथ हमारे घर चलो और क्रिसमस पे जो स्पेशल दावत बनने वाली, जो स्पेशल फूड बनने वाला है, इतना टेस्टी एंड डिलिशियस खाना बनने वाला है, वो हमारे साथ हम ख़त्म करने में तुम हमारी हेल्प करना, तो बस अब चलो मेरे घर। ऐसा कौन बोलता है? Iron master rattrap seller से। But the stranger said no and no and again no, and the ironmaster saw that he must give in. Give in मतलब will definitely take him home. तो स्ट्रेंजर जो कि rattrap सेलर था उसको डर लग रहा था, तो उसने बार बार मना किया कि नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं चल सकता आपके घर। और आयरन मास्टर ने भी गिव इन किया, यानी उन्होंने तो डिसाइड ही कर लिया कि नहीं मैं तो इनको अपने साथ अपने घर लेकर ही जाऊंगा। It looks as tough as though Captain Van Stale prefer to stay with you tonight, Stern Storm, he said to the master blacksmith and turned on his heel. तो जो आयरन मास्टर है वो इस rattrap सेलर को क्या समझ रहे थे? कैप्टन वॉन स्टेल, अपना वो पुराना फ्रेंड समझ रहे थे। तो क्या बोलता है आयरन मास्टर ब्लैक स्मिथ, यानी जो लोहार वहां काम कर रहा था उसको बोलता है कि मुझे, और उस लोहार का नाम क्या है? स्टर्न स्ट्रॉम। तो जो आयरन मास्टर है वो ब्लैक स्मिथ जिसका नाम स्टर्न स्टॉर्म है, वो उसको बोलता है कि अच्छा ऐसा लग रहा है कि जो आज कैप्टन वॉन स्टेल है तुम्हारे साथ यहीं फॉर्ज में रहना चाहते हैं, इसलिए हमारे साथ हमारे घर नहीं चल रहे। And he turned on his heel, turned on his heel यानी कि ऐसा यू टर्न ले लिया उसने, और फिर वो ऐसे ब्लैक स्मिथ से बोल रहा था। But he laughed to himself as he went away, and the blacksmith who knew him understood very well that he had not said his last word. तो जो ब्लैक स्मिथ था, जो लोहार था, वो अपने ओनर जो आयरन मास्टर था उसको बहुत अच्छे से जानता था। क्यों? क्योंकि वो सोच रहा था कि अभी आयरन मास्टर यहाँ से चला तो गया है, लेकिन इसने इसकी बात अभी तक कंप्लीट नहीं हुई है, यानी इसने अभी तक अपना लास्ट वर्ड नहीं लिया, क्योंकि वो उसको बहुत अच्छे से जानता था। वो समझ गया कि ये हार मानने वालों में से नहीं है, अभी चीज़ें कंप्लीट नहीं हुई है, ये आयरन मास्टर अभी अपने घर तो चला गया है, लेकिन कैसे ना कैसे करके ये इस rattrap सेलर को यहाँ से लेकर ही जाएंगे अपने घर।
It was not more than half an hour before they heard the sound of carriage wheels outside the forge and a new guest came in, but this time it was not the iron master. He has sent his daughter, apparently hoping that she would have better powers of persuasion than himself. तो अभी आयरन मास्टर को गए हुए सिर्फ हाफ एन आवर ही हुआ था और हाफ एन आवर के बाद उन्होंने क्या सुना? कैरेज ऑफ व्हील्स। इस तरीके से ये, ये जो व्हीकल है इसकी आवाज़ सुनी उन्होंने, इस कैरेज की आवाज़ सुनी फॉर्ज के बाहर, और एक नए गेस्ट एंटर हो रहे थे अब, पर इस बार आयरन मास्टर नहीं थे। इस बार आयरन मास्टर ने किसको भेजा? अपनी ओल्डेस्ट डॉटर, बेटी को भेजा उन्होंने, क्योंकि उन्हें ये लगा कि उनकी जो बेटी है उसके अंदर पावर ऑफ परसुएशन है, यानी कि उसके अंदर किसी को भी, किसी को भी अपनी बात मनवाने की पावर है, तो वो मुझसे बेटर मना लेगी कैप्टन वॉन स्टेल को और अपने साथ घर ले आएगी। तो कौन आया फौज में अब उनको मनाने के लिए? रैट ट्रैप सेलर को जो वो कैप्टन वॉन स्टेल समझ रहे थे, उसे घर आन-, आने के लिए, मनाने के लिए अब आयरन मास्टर की daughter I. She entered followed by a valet carrying on his arm a big fur coat. तो जब वो एंटर हुई तो उसके साथ और कौन था? एक वैलेट था, यानी एक पर्सनल अटेंडेंट, एक पर्सनल सर्वेंट कह सकते हो, जो पूरा इसके साथ रहता है और पूरा टाइम इसका काम करता है। और उस वैलेट ने, उस सर्वेंट ने क्या कैरी करा हुआ था? अपने साथ एक बड़ा सा फर कोट, यानी गरम कोट कैरी करके आया था, पहन के नहीं आया था, अपने आर्म पे रख के आया था। किसके लिए? इस आ, अ, इस गेस्ट के लिए, कैप्टन वॉन स्टेल के लिए, जिनको वो रैट ट्रैप, अ, जिस रैट ट्रैप को वो कैप्टन वॉन स्टेल समझ रहे थे। She was not at all pretty but seemed modest and quite shy. Modest यानी कि humble, polite. तो वो जो बेटी थी वो बहुत ज़्यादा सुंदर नहीं थी, बट काफ़ी हम्बल थी, यानी काफ़ी पोलाइट थी और शाय फील करने वाली लड़कियों में से थी। In the forge everything was just as it had been earlier in the evening. Forge में कुछ चेंज नहीं होता, जैसे एक रात पहले इवनिंग में था, अभी भी वही पूरी सिचुएशन थी फॉर्ज की, यानी फर्नेंस की। The master blacksmith and his apprentice still sat on their bench and iron and a charcoal still glowed in the furnace. तो अप्रेंटिस यानी कि लर्नर या जो उसके साथ उसका हेल्पर था। तो जो ब्लैकस्मिथ था, जो वहाँ पे लोहार था और उसके साथ जो उसका हेल्पर बैठा था, वो अब भी वैसे ही बैठे थे फर्नेंस के सामने और वेट कर रहे थे कि मेटल पिघले और चारकोल, अ, निकले और वो अपना आगे का काम करें। The stranger had stretched himself out on the floor and lay with a piece of pig iron under his head and his hat pulled down over his eyes. तो अब ये जो स्ट्रेंजर है, ये जो रैट ट्रैप सेलर है, वो बिल्कुल हाथ पैर पसार के आराम से वहाँ फ्लोर पे लेट गया था और अपने सर के नीचे क्या रखा हुआ था उसने? एक पिग आयरन यानी कि रॉ आयरन का पीस रख लिया था एज अ पिलो, और उसके फेस पे एक हैट रख, एक हैट डली हुई थी और वो सो रहा था।
As soon as the young girl caught sight of him, she went up and lifted his hat. तो जैसे ही उनकी डॉटर ने देखा कि यहाँ पे वो सो रहे हैं तो उसने क्या किया, इस rattrap सेलर की हैट उठा हटाई उसके फेस से। The man was evidently used to sleeping with one eye open. He jumped up abruptly and seemed to be quite frightened. अब ये जो आयरन मास्टर है इसके हैबिट थी कि जब भी ये सोता था तो ये अपनी एक आंख खोल के सोता था। तो जैसे ही इसके आयरन मास्टर की डॉटर ने rattrap सेलर का जो ये है हैट है वो हटाई, तो उसने एकदम से देख के वो डर गया कि एकदम कौन आ गई और ये लड़की मेरे फेस से मेरा हैट हटा रही है। My name is Edla Wilmanson, said the young girl. तो ये यंग गर्ल ने अपना नाम बताया कि मेरा नाम एडला विलमैनसन है। My father came home and said that you wanted to sleep here in the forge tonight and I asked permission to come and bring you home to us. तो बताती है कि मेरे फादर जो आयरन मास्टर है उन्होंने बताया कि आप यहीं फॉर्ज में, यहीं फैक्ट्री में ही सोना चाहते हैं इस फर्नेंस के सामने, लेकिन मैं आई हूँ आपको रिसीव करने कि आप हमारे साथ घर चलो और एज अ गेस्ट वहाँ पे स्टे करो। I am sorry captain that you are having such a hard time. तो क्योंकि ये लोग कंफ्यूज हैं और इस rattrap सेलर को एक पुराने कैप्टन वॉन स्टेल समझ रहे हैं, तो वो कहती है इसको आई एम सॉरी कैप्टन, आपको इतनी गंदी कंडीशन में यहाँ पर सोना पड़ रहा है, पर अब नहीं, आप हमारे साथ घर चलिए और आपके साथ जो हार्ड टाइम, जो बुरा वक्त गुजर रहा है, हम उसके लिए बहुत सॉरी फील कर रहे हैं, तो हम चाहते हैं कि हम आपको अपने साथ अपने घर ले जाएं। She looked at him compassionately with her heavy eyes and then she noticed that the man was afraid. Compassionately का मतलब क्या होता है? Showing sympathy for others. तो क्योंकि इनकी ये बुरी कंडीशन देख के जो एडला थी वो क्या कर रही थी, कंपैशनेटली देख रही थी, यानी कि बहुत सॉरी फील कर रही थी और बहुत सिंपैथी फील कर रही थी कि बेचारे के साथ इतना बुरा समय चल रहा है। लेकिन फिर उसने एक चीज़ और नोटिस करी कि ये जो इंसान है, जो कैप्टन है, बहुत डरा हुआ लग रहा है, बहुत अफ्रेड लग रहा है। Either he has stolen something or else he has escaped from jail, she thought and added quickly. तो इसको ऐसा लगा कि ये ऐसे डर रहा है, उसने अपने मन में सोचा या तो ये कहीं से चोरी करके आया है या ये किसी जेल से भाग के आया है, ये ऐसे डरा हुआ लग रहा है। फिर उसने उस, उनसे बोला, you may be sure captain that you will be allowed to leave us just as freely as you came, only please stay with us over Christmas Eve. तो वो क्या बोलती है कि कैप्टन आप चिंता मत करो, जितने फ्रीली आप इस फॉर्ज में आए थे उतने फ्रीली आप हमारे घर से भी जा सकते हो, आपको जब जाना हो आप हमारे घर से जा सकते हो, हम आपको ज़बरदस्ती रोकेंगे नहीं। तो आप बस हमारे लिए क्रिसमस ईव यानी क्रिसमस के दिन तक हमारे साथ रहो और ये फेस्टिवल हमारे साथ एंजॉय करो। तो एडला ने इसलिए ऐसा बोला क्योंकि वो बहुत डरा हुआ लग रहा था, तो उसको शांत करने के लिए उसने ऐसा बोला कि चिंता मत करो, तुम जितने फ्रीली आप यहाँ पे आए थे उतने फ्रीली जा भी सकते हो, आपको कोई पकड़ के नहीं रखेगा, आराम से रहो, बस क्रिसमस पे रुक जाओ हमारे साथ।
She said this in such a friendly manner that the rattrap peddler must have felt confidence in her. तो एडला ने ये बात उनसे इतनी फ्रेंडली, इतनी इतनी अच्छी तरीके से बोली कि रैट ट्रैप सेलर को उनमें कॉन्फिडेंस आ गया कि चलो ठीक है, ये तो बहुत अच्छी लड़की है, चले जाते हैं इसके घर पे और फिर जब निकलना होगा तो क्रिसमस का एंजॉय करके खा पी के वहाँ से मैं निकल जाऊँगा। तो वो चला गया उसके साथ। It would never have occurred to me that you would bother with me yourself, miss, he said. I will come at once. तो ये क्या बोलता है रैट ट्रैप सेलर एडला से कहता है कि मेरे साथ ऐसा कभी नहीं हुआ, बट आप मेरे लिए इतना बॉदर कर रही हैं, इतनी फिक्र कर रही हैं और इतनी मेरे लिए आप कंसर्न दिखा रही हैं, तो मैं आपको मना नहीं कर पाता हूँ, मैं आपके साथ आपके घर ज़रूर चलूँगा। He accepted the fur coat which the valet handed him with a deep bow, bow, threw it over his rags and followed the young lady out of the carriage without granting the astonished blacksmith so much as a glance. तो जो वैले के हाथ में, वो जो उसका पर्सनल सर्वेंट था एडला का, उसके हाथ में जो फर कोट था वो उसने उसके रैग्स पे यानी उसके फटे पुराने कपड़ों पर पहना दिया और रैट ट्रैप सेलर ने वो कोट एक्सेप्ट भी कर लिया। ओके, और फिर उसके बाद वो कैरेज में यानी कि वो घोड़ा गाड़ी में उसके साथ बैठकर चला गया। और ये सब देख के जो ब्लैकस्मिथ वहाँ काम करता है, जो लोहार वहाँ उस फैक्ट्री में काम करता है, वो एस्टोनिश्ड हो गया, यानी इतना सरप्राइज हो गया और सोचने लगा कि वो इंसान जिसको मैंने एक नज़र उठा उठा के देखा भी नहीं, इसको मैं भिखारी समझ रहा था, ये इतना मतलब बड़ा आदमी है कि ये आज आयरन मास्टर की के घर जा रहा है, ओनर के घर जा रहा है, इनफैक्ट खुद उनकी बेटी इसको रिसीव करने आई है, तो ये मतलब कितना बड़ा इंसान है और मैंने तो इसको देखा भी नहीं, इतने डिसरिस्पेक्ट तरीके से इसके साथ बिहेव किया। But while he was riding up to the manor house, he had evil forebodings. Forebodings यानी कि a feeling that something bad might happen. तो जब वो उनके साथ कैरेज में बैठ के घर जा रहा था तो रैट ट्रैप सेलर के दिमाग में ये ख्याल आ रहे थे कि शायद अब कुछ बुरा होने वाला है, एक ईविल थॉट उसके दिमाग में आ रहा था कि कुछ बुरा होने वाला है। Why the devil did I take that fellow's money, he thought. तो रैट ट्रैप सेलर बोलता है कि अरे भगवान, मैंने क्यों ले लिए उस ओल्ड क्रॉफ्टर के पैसे, मैंने क्यों चुरा लिए, आज मैंने उसके पैसे चुरा लिए तो मैं हाईवे से ना जाके फॉरेस्ट में चला गया, फॉरेस्ट में अटक गया और वहाँ यहाँ आया हूँ तो यहाँ पे मैं एक सोल्जर के घर जा रहा हूँ, तो मतलब मैं फंसता ही जा रहा हूँ, तो मैंने क्यों चुराए उसके पैसे, मैं क्यों अट्रैक्ट हो गया। Now I am sitting in a trap and will never get out of it. तो वो सोचता है मैं अब इस ट्रैप में हूँ, यानी इस मुसीबत में फंस गया हूँ और अब यहाँ से बाहर नहीं निकल पाऊंगा। क्यों? क्योंकि मैंने पैसे चुरा लिए। The next day was Christmas Eve, and when the ironmaster came into the dining room for breakfast, he probably thought with satisfaction of his old regimental comrade whom he had run across so unexpectedly. तो अब जो रैट ट्रैप सेलर है वो उनके घर आ गया है और अब अगले दिन क्रिसमस ईव थी। क्रिसमस ईव यानी कि ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर, यानी क्रिसमस कब होती है? 25 दिसंबर को। तो क्रिसमस के एक दिन पहले क्रिसमस ईव होती है। तो अब एक दिन पहले का दिन है क्रिसमस का, और जैसे जो आयरन मास्टर है वो डाइनिंग टेबल पे ब्रेकफास्ट खाने के लिए आए, उनको ये फील करके, ये सोच के बहुत अच्छा फील हो रहा था कि चलो मैंने अब अपने एक पुराने फ्रेंड से मिला जिसका हार्ड टाइम चल रहा है, बुरा समय चल रहा है, और मैंने उसे घर लाके उसकी हेल्प करी। तो वो बहुत सेटिस्फाइड थे या बहुत अच्छा फील कर रहे थे कि मैं अपने पुराने फ्रेंड को अनएक्सपेक्टेडली मिला और तब मिला जब उसका बुरा समय चल रहा है, हार्ड टाइम चल रहा है, और मैं उसे घर लाके उसकी हेल्प कर रहा हूँ। तो he was feeling very good. कौन? Iron master. First of all we must see to it that he gets a little flesh on his bones, he said to his daughter who was busy at the table. तो अब जब ब्रेकफास्ट टेबल पे आके बैठे हैं तो कौन बैठे है आके? आयरन मास्टर। और जो पूरा टेबल है, पूरा खाना है, सारे डिशेज हैं, कौन सब सेट कर रहा है? उनकी बेटी एडला। तो जब ये टेबल सेट कर रही होती है तो आयरन मास्टर उससे बोलते हैं कि सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि इस, कि हमारे जो कैप्टन है उनके ऊपर कुछ flesh on his body bones आ जाए, यानी here it means that he, uh, he, uh, that the sailor should get, uh, should eat good food to get some flesh on his body. तो आयरन मास्टर सोचते हैं कि इनको अच्छे से खिलाएं पिलाएं हम, ताकि जो इतने पतले और इतने वीक हो गए इनकी बॉडी पे कुछ फ्लेश आ जाए, यानी कि कुछ अच्छे इनकी हेल्थ बन जाए। ये इन्होंने किससे बोला? अपनी डॉटर से। And then we must see that he gets something else to do than to run around in the country selling rat traps. तो फिर वो बोलते हैं और फिर हमें दूसरी चीज़ ये देखनी है एडला कि हम इनको कुछ अच्छा काम दे दें ताकि ये गली गली भटक भटक के रैट ट्रैप्स यानी चूहेदानी ना बेचें, कुछ अच्छा काम दे दें इनको। तो दो चीज़ें इन्होंने अपनी डॉटर से बोली आयरन मास्टर ने। It's queer that things have gone downhill with him as badly as that, said the daughter. Queer यानी कि स्ट्रेंज, अजीब। तो उनकी डॉटर बोलती है कि ये कितनी अजीब बात है कि एक इतना बड़ा कैप्टन आज उनके साथ चीज़ें इतनी बुरी हो गई कि वो एक रैट ट्रैप सेल कर रहा है। Last night I did not think there was anything about him to show that he had once been an educated man. तो वो कहती है लास्ट नाइट जब मैं इसको फॉर्ज में पिक अप करने गई थी, लेने गई थी, तो मुझे कभी भी इसको देख के ऐसा नहीं लगा, एक बार भी नहीं लगा कि ये कभी बहुत एजुकेटेड मैन रहा होगा, इतना पढ़ा लिखा बड़ा कैप्टन रहा होगा आर्मी में, ये तो वैसा लगा ही नहीं। ठीक है, मान सकते हैं कि किसी के साथ बुरा समय चल रहा है, लेकिन जो इंसान की पर्सनैलिटी होती है, जो बात करने का तरीका होता है, वो तो वैसा ही रहता है। तो कह रही है इसको देख के लगा नहीं कि ये कभी कैप्टन रहा होगा। You must have patience, my little girl, said the father. As soon as he, as he gets clean and dressed up, you will see something different. तो उसके फादर बोलते हैं कि तुम पेशेंस रखो, थोड़ी शांति रखो, क्योंकि इसके साथ अभी बुरा समय चल रहा है, वो ऐसा है। अभी वो देखना नहा के आएगा, शेव करके क्लीन होके बिल्कुल आएगा, तो वो बिल्कुल वैसे ही पुराने कैप्टन जैसे लगने लगेगा।
Last night he was naturally embarrassed. तो बोलते हैं कि वो लास्ट नाइट तो वो एम्बेरस हो रहा था, बहुत उसको शाय और ऑकवर्ड फील हो रहा था गंदे से कपड़े पहन के, तो वो इस तरीके से हो सकता है बिहेव कर रहा हो। The tramp manners will fall away from him with the tramp clothes. Tramp यानी कि वही वॉन्डरर, यानी जो वेगाबॉन्ड इधर उधर भटकता है, जिसका कोई घर नहीं होता है। तो वो बोलते हैं उसके फादर अपनी डॉटर को कि चिंता मत करो, जैसे ही जो ट्रैम्प वाले मैनर्स हैं, जो rattrap टाइप की rattrap सेलर जैसे ये मैनर्स अभी शो कर रहे हैं, ये बिल्कुल चले जाएंगे जैसे ही इसके rattrap वाले क्लोथ्स ये चेंज करके अच्छे क्लोथ्स पहन के आएगा, तो इसके कपड़ों के साथ इसके मैनर्स भी चले जाएंगे और बिल्कुल ही वैसा वाला कैप्टन हो जाएगा जैसे पहले हुआ करता था। Just as he said this, the door opened and the stranger entered. Yes, now he was truly clean and well dressed. तो जैसे ही इनकी बात खत्म हुई दोनों फा-, दोनों फादर एंड डॉटर की, उसी वक्त डोर ओपन होता है और ये जो स्ट्रेंजर है, जो rattrap सेलर है, वो एंटर होता है। वो बिल्कुल क्लीन लग रहा था और बिल्कुल वेल ड्रेस लग रहा था इस तरीके से, बिल्कुल clean. The valet had bathed him, cut his hair and shaved him. जो वैले था यानी कि जो सर्वेंट था, उसने इसको नहलाया, इसको शेव कराया और इसको बिल्कुल इसके बाल वाल कट करके इसको क्लीन जेंटलमैन जैसा लुक दिया। Moreover he was dressed in a good looking suit of clothes which belong to the iron master. और उसने नए अच्छा सूट पहन के आया, वो क्लोथ्स पहन के आया जो कि आयरन मास्टर ने इसको दिए थे और आयरन मास्टर के ही कपड़े थे ये। He wore a white shirt and a starched collar and whole shoes. Starched collar का मतलब क्या होता है? Starch is the stuff that makes your shirt collar look crisp and fresh. तो इसने वाइट कलर की बहुत अच्छी क्लीन शर्ट पहनी हुई थी और जो इसकी कॉलर थी बिल्कुल क्रिस्प थी, यानी कि बिल्कुल भी इसमें रिंकल्स नहीं थे, मुड़ी तुड़ी नहीं थी, क्रश नहीं थे, बिल्कुल क्लीन कॉलर और स्ट्रेट कॉलर पहनी हुई थी उसने इस तरीके से। और उसने क्या पहने हुए थे? होल शूज़, यानी प्रॉपर फिटेड शूज, फिटेड शूज़, यानी इसको फिट होने वाले बिल्कुल जेंटलमैन वाले अच्छे शूज़ पहने थे। तो बिल्कुल इसका जो rattrap सेलर वाला लुक था बिल्कुल चेंज होके एक जेंटलमैन जैसे लगने लगा था ये। But although his guest was now so well groomed, the iron master did not seem pleased. He looked at him with a puckered brow, and it was easy to understand that when he had seen the stranger fellow in the uncertain reflection from the furnace, he might have made a mistake. तो ग्रूम्ड का मतलब क्या होता है? रेडी। तो अब जो गेस्ट था इनका, जिसको वो ये लोग कैप्टन समझ रहे थे, तो बिल्कुल रेडी होके बिल्कुल अच्छा दिखने वाला इंसान बन के आया। तो जैसे ही वो अंदर आया तो iron master did not seem pleased, यानी इसको देख के आयरन मास्टर खुश नहीं हुए, क्योंकि ये तो वो अलग ही इंसान लगने लगा। यानी कि आयरन मास्टर का जो कंफ्यूजन था उसको कैप्टन समझने का, वो अब क्लियर हो गया। वो समझ गए कि ये वो इंसान नहीं है, मैं किसी को गलती से किसी और इंसान को अपने घर लेके आ गया हूँ। और इसी वजह से वो पकड़ आईब्रो से उनको देख रहे थे, यानी ऐसे करके गुस्से में देख रहे थे कि ये तो वो इंसान है ही नहीं।
एंड वो ये समझ गए कि फर्नेस की फायर की रिफ्लेक्शन में उन्होंने एक गलत इंसान को अपना पुराना कैप्टन फ्रेंड समझ गए। But that now when he stood there in the broad daylight it was impossible to mistake him for an old acquaintance. तो पर अब जब वो बिल्कुल तैयार होकर क्लीन होके डे लाइट में बिल्कुल दिन की धूप वाली जो सनलाइट होती है उसमें आके खड़ा हुआ, तो बिल्कुल भी कोई चांस नहीं था आयरन मास्टर के लिए कि वो गलती कर जाए और इसको अपना पुराना जानने पहचानने वाला समझे, यानी वो समझ गए कि ये वो इंसान नहीं है। और वो बहुत गुस्से में आ गए आयरन मास्टर। वो कहते हैं what does this mean, he thundered. Thundered यानी कि मेक अ लाउड नॉइज। तो बहुत जोर से उन्होंने चिल्लाया और बोला इन सबका क्या मतलब है। किसको बोला उन्होंने? स्ट्रेंजर को। The stranger made no attempt to dissimulate. Dissimulate यानी कि प्रिटेंड या हाइड। जब उसको, जब उसके सामने चिल्लाया आयरन मास्टर ने तो आ, तो रैट ट्रैप सेलर जो स्ट्रेंजर था उन लोगों के लिए, उसने डिसिमुलेट करने की कोशिश नहीं करी, यानी बिल्कुल भी अपनी बात को ढकने की और छुपाने की कोशिश नहीं करी। उसने कुछ नहीं बोला क्योंकि वो समझ गया कि इनको पता चल गया है। He saw at once that the splendor had come to an end. Splendor मतलब लग्जरी। उसने फील किया रैट ट्रैप सेलर ने कि अरे ये जो लग्जूरियस लाइफ मुझे मिली थी एक दो दिन के लिए ये ख़त्म हो गई, क्योंकि इनको अब पता चल गया कि मैं इनका पुराना कैप्टन फ्रेंड नहीं हूँ। It is not my fault, sir, he said. I never pretended to be anything but a poor trader, and I pleaded and begged to be allowed to stay in the forge. Pleaded यानी रिक्वेस्टेड। तो rat trap seller iron master से बोलता है कि मेरी गलती नहीं है सर, मैंने कभी भी नहीं आपसे प्रिटेंड किया या बोला कि मैं आपका पुराना फ्रेंड कैप्टन फ्रेंड हूँ। मैंने तो हमेशा ऐसे ही दिखाया कि मैं वही पुअर इंसान हूँ, पुअर ट्रेडर हूँ। और मैंने आपसे प्लीड भी किया था, मैंने, मैंने आपसे रिक्वेस्ट भी किया था कि मुझे आपके घर नहीं चलना, मैं यहीं फॉर्ज में ही सोना चाहता हूँ। But no harm has been done, at worst I can put on my rags again and go away. और वो बोलता है कि अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है, मैं आपके ही अच्छे कपड़े उतार के अपने पुराने रैग्स यानी पुराने फटे पुराने कपड़े पहन लेता हूँ और यहाँ से चला जाऊँगा, मैंने आपका कोई नुकसान नहीं किया है। Well, said the ironmaster, hesitating a little, it was not quite honest either. तो आयरन मास्टर जो कि बहुत हेजिटेट हो रहे हैं, बहुत रिलक्टेंट भी हैं, बहुत गुस्से में, वो कहते हैं हाँ तुम जो ये चीज़ बोल रहे हो ये भी तो ऑनेस्ट बात नहीं है, ये भी तो सच्चाई नहीं है। तुमने अगर ये नहीं बताया कि मैं आपका पुराना फ्रेंड नहीं हूँ तो तुमने ये भी तो नहीं बताया कि भाई आ, मैं गलत इंसान हूँ, मैं आपके घर नहीं जाना चाहता हूँ, आप तो मुझे जानते हो पर मैं आपको नहीं जानता हूँ, ये भी तो झूठ ही हुआ, ये भी तो ऑनेस्ट नहीं था। You must admit that and I should not be surprised if the sheriff would like to have something to say in the matter. तो आयरन मास्टर बोलते हैं तुम अपनी गलती को एक्सेप्ट करो, नहीं तो मैं शेरिफ को बुलाऊँगा, शेरिफ यानी कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या पुलिस को बुलाऊँगा, और तब जाके तुम उन्हें अपनी सब सच्चाई बताओगे।
The tramp took a step forward and struck the table with his fist. Fist यानी कि मुट्ठी। अब जो ट्रैम्प है, जो rattrap सेलर है, उसको बहुत गुस्सा आ गया है। उसने एक स्टेप फॉरवर्ड लिया और टेबल पे इतनी ज़ोर से अपने फिस्ट से, अपनी मुट्ठी से टेबल पे बैंग किया इस तरीके से, क्योंकि वो गुस्से में आ गया है। Now I'm going to tell you, Mr. Ironmaster, how things are, he said. This whole world is nothing but a big rat trap. All the good things that are offered to you are nothing but cheese, rinds and bits of pork, set out to the drag of poor fellow into trouble. तो अब वो बहुत गुस्से में आ गया है rattrap सेलर और आयरन मास्टर से कहता है कि सुनो आयरन मास्टर, अब मैं तुम्हें सच बताता हूँ कि क्या चीज़ें हैं। बोलता है कि ये जो पूरी दुनिया है ये एक rattrap की तरह है, जैसे एक रैट एक ट्रैप में फंस जाता है जब उसको फिश पोर्क जो है मीट, मीट का पीस या चीज़ दिया जाता है तो वो उसमें फंस जाता है। उसी तरह हम जैसे पुअर लोग, गरीब लोग जिनको अच्छी अच्छी चीज़ें आप लोग, आप जैसे लोग दिखाते हैं, हम इसमें फंस जाते हैं और ट्रबल में, मुसीबत में आ जाते हैं। ये दुनिया हमारे लिए एक rattrap की तरह हो गई और हम इसमें फंस जाते हैं आप लोगों की अच्छी अच्छी दी हुई चीज़ों में से। And if the sheriff comes now and locks me up for this, then you, Mr. Ironmaster, must remember that a day may come when you yourself may want to get in a big piece of pork and then you will be caught in the trap. तो यहाँ पे क्या बोलता है rattrap सेलर आयरन मास्टर से, वो ये बोलता है कि हाँ, और अभी अगर शेरिफ, अभी पुलिस आके अगर मुझे पकड़ के जेल में बंद कर देगी तो मैं तो ये समझ जाऊंगा कि हाँ मैं इस दुनिया की चीज़ों से अट्रैक्ट हो गया हूँ और मैं अब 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 मैं ट्रैप हो गया हूँ, यानी कि मैं फंस गया हूँ जेल में आके। लेकिन याद रखना एक दिन ऐसा भी आएगा कि आप लोग भी इसी सब दुनिया के कंफर्ट्स ऑफ लाइफ से अट्रैक्ट हो जाओगे और आप भी मुसीबत में, ट्रबल में आ जाओगे और ट्रैप होके रह जाओगे, यानी फंस के रह जाओगे। The iron master began to laugh. उसकी ये बातें सुन के आयरन मास्टर बहुत जोर जोर से हंसने लगे। That was not so badly said, my good fellow. Perhaps we should let the sheriff alone on Christmas Eve. But now get out of here as fast as you could. तो आयरन मास्टर बोलता है अरे हाँ तुमने बहुत अच्छा अच्छा बोला मेरे प्यारे दोस्त, लेकिन अब हम एक काम करते हैं, हम शेरिफ को, पुलिस को क्रिसमस ईव पे अपना एंजॉय करने देते हैं और हम पुलिस को नहीं बुलाते, लेकिन अब जितनी जल्दी हो सके तुम यहाँ से जाओ। But just as the man was opening the door, the daughter said, I think he ought to stay with us today. I don't want him to go. And with that, she went and closed the door. तो जैसे ही rattrap सेलर दरवाज़ा खोल के वहाँ से जाने लगा, उनकी बेटी ने दरवाज़ा बंद कर दिया और बोला अपने डैड से कि मुझे ऐसा लगता है कि ये यहाँ पर हम लोगों के साथ एक दिन के लिए स्टे कर ले। और जैसे ही उन लड़की ने डोर बंद किया, आयरन मास्टर बहुत गुस्सा होते हैं और वो कहते हैं, What in the world are you doing, said the father, कि तुम ये क्या कर रही हो, तुम एक स्ट्रेंजर जिसने हमें धोखा दिया उससे घर पे रहने के लिए कह रही हो। The daughter stood there quite embarrassed and hardly knew what to answer. तो डॉटर बहुत एम्बेरस फील कर रही थी कि उसे समझ ही नहीं आ रहा था कि वो अपने फादर को क्या एक्सप्लेनेशन दे कि क्यों रोक रही है इस आयरन, इस rattrap सेलर को घर पे।
That morning she she had felt so happy, she thought how homelike and Christmassy she was going to make things for the poor hungry wretch. Wretch का मतलब क्या होता है? मिजरेबल पर्सन, एक इंसान जो बहुत बुरी हालत में। तो जिस दिन सुबह को क्रिसमस ईव वाले दिन 24 दिसंबर को वो खाना बना रही थी, ब्रेकफास्ट बना रही थी, तो वो बहुत खुश थी कि चलो आज इस साल हमारे साथ कोई एक और पर्सन होगा जो हमारे साथ क्रिसमस में ज्वाइन करेगा और कितना क्रिसमसी फील आएगा और मैं उस पुअर इंसान, बेचारे इंसान के लिए खाना बनाऊंगी। She could not get away from the idea all at once, and that was why she had interceded for the vagabond. Interceded यानी to take someone's side, किसी का पक्ष लेना। तो बस इस थॉट को वो अपने दिमाग से नहीं गंवाना चाहती थी, वो चाहती थी कि वो रुक जाए। हर साल हम दोनों फादर एंड जो डॉटर हैं अकेले ना मनाए क्रिसमस हर साल की तरह, इस साल एटलीस्ट कोई हमारे साथ साथ में होगा एंजॉय करने के लिए। इसीलिए उसने वेगाबॉन्ड यानी उसने rattrap सेलर का साइड लिया कि वो यहीं पे रुक जाए क्रिसमस पर। I am thinking of this stranger here, said the young girl. He walks and walks the whole year long, and there is probably not a single place in the world, in the whole country where he is welcome and can feel at home. तो वो अपने फादर से बोलती है डॉटर कि मैं इस बेचारे पुअर rattrap सेलर के बारे में सोच रही हूँ कि ये बेचारा इतना गरीब है, साल में हर दिन पूरे साल ये इधर उधर भटकता रहता है और एक और इसको कोई welcome नहीं करता, कोई इसको एक्सेप्ट नहीं करता, कोई इसके साथ अच्छे से बिहेव नहीं करता। और साल में एक दिन जो आया है क्रिसमस का, जो इतना बड़ा फेस्टिवल है, ये मैं चाहती हूँ कि एटलीस्ट एक दिन ये होमली फील करे, फील करे कि घर पे होना सबके साथ एंजॉय करने में कैसा लगता है। Wherever he turns he is chased away, जहाँ पर भी वो जाता है लोग इसको भगा देते हैं और इसकी डिसरिस्पेक्ट करते हैं। Always he is afraid of being arrested and cross examined, और क्योंकि ये इसको हमेशा, ये गरीब इंसान है, इसको हमेशा डर लगता है कि इसको पुलिस आके बेमतलब के लिए कहीं अरेस्ट करके ना ले जाए और इससे क्रॉस क्वेश्चन ना पूछे, यानी कि पूछताछ ना करने लग जाए, इसलिए ये हमेशा बहुत डरा हुआ रहता है। I should like to have him enjoy a day of peace with us here, just one in the whole year. तो वो अपने फादर से कहती है कि मैं चाहती हूँ कि बेचारा पूरे साल भटकता है, सब इसको भगा देते हैं, एटलीस्ट साल में एक दिन क्रिसमस का जो फेस्टिवल का दिन है ये हमारे साथ पीस में, शांति में रहे और अपने साथ हमारे साथ इस फेस्टिवल को एंजॉय करे। The iron master mumbled something in his beard, he could not bring himself to oppose her. तो आयरन मास्टर गुस्से में अपनी बियर्ड, अपनी दाढ़ी में कुछ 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 बोलने लगते हैं, मम्बल करने लगते हैं और फिर क्योंकि फिर वो मान जाते हैं कि चलो ठीक है, क्योंकि वो अपनी बेटी को, बेटी की बात को नहीं आ, मतलब अपोज कर सकते, मान गए अपनी बेटी की बात। It was all a mistake, of course, she continued, but anyway, I don't think we ought to chase away a human being whom we have asked to come here and to whom we have promised Christmas cheer. तो वो बोलती है अपने फादर से कि मैं मानती हूँ कि इसकी गलती है, लेकिन एक इंसान जिसको हमने शुरुआत में इतना अच्छा अच्छा फील कराया, इतनी रिस्पेक्ट दी, इसको हम लोगों ने प्रॉमिस किया कि क्रिसमस पे तुम हमारे साथ रहो, एंजॉय करो, उसको अब हम भगा दें ऐसे तो अच्छा नहीं लगता। इसलिए अच्छा ये है कि ये हम लोग के साथ एक दिन यहाँ पे स्पेंड कर ले।
You do preach worse than a parson, said the iron master. I only hope you won't have to regret this. Preach करना यानी कन्विंस करना, किसी को भी मना लेना। पार्सन, पार्सन वो इंसान होता है जो चर्चमैन होता है या प्रीस्ट, यानी चर्च में जो फादर होते हैं उसको हम पार्सन कहते हैं। तो आयरन मास्टर अपनी बेटी से कहते हैं कि जो पार्सन, जो प्रीस्ट होते हैं चर्च में, वो कितनी ज्ञान की बातें बताते हैं हम लोगों को और हम लोग उनकी बातों से कन्विंस हो जाते हैं, लेकिन तुम तो उनसे बेटर हम लोगों को कन्विंस कर लेती हो, यानी हम लोगों को मना लिया, तो इट्स बेटर। तो वो कहते हैं कि तुम तो, तुमने मना लिया, पार्सन से भी बेटर मुझे मना लिया कि इस rattrap सेलर को हम अपने घर पे रख लें, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि तुम अपने इस डिसीजन से रिग्रेट ना करो, यानी कि तुम्हें ये ना फील हो कि अरे मैंने कोई गलत डिसीजन तो नहीं लिया। The young girl took the stranger by the hand and led him up to the table. तो बेटी ने rattrap सेलर का हाथ पकड़ा और टेबल पे बिठाया कि अब तुम बैठ जाओ और खाना खाओ, जो ब्रेकफास्ट मैंने बनाया है वो एंजॉय करो। Now sit down and eat, she said, for she could see that her father had given in. Given in का मतलब क्या होता है? एक्सेप्टेड हर आइडिया। तो उसने क्या बोला rattrap सेलर को कि अब आप बैठ जाओ और खाना खाओ, जितना ब्रेकफास्ट मैंने मेहनत से बनाया वो खाओ, क्योंकि वो समझ गई अपने फादर को देख के कि उन्होंने उसकी बात मान ली है। The man with the rattrap said not a word, he only sat down and helped himself to the food. तो जो rattrap सेलर था उसने एक शब्द भी नहीं बोला, बस चुपचाप अपना खाना खा रहा था। Time after time he looked at the young girl who had interceded for him. Why had she done it? What could be the crazy idea be? तो खाना खाते खाते बीच बीच में बार बार वो नज़र उठा के उनकी डॉटर को देख रहा था और सोच रहा था कि ये इसने मेरा इंटरसीड क्यों किया, यानी इसने मेरा साइड क्यों लिया, क्या रीज़न हो सकता है कि इसने अपनी फादर की बात को नज़रअंदाज करके मेरा पक्ष लिया, मेरा साइड लिया कि मैंने गलती भी करी तभी भी बोला कि मैं इसके साथ यहाँ पे क्रिसमस पर रहूँ। After that, Christmas Eve at Ramsloh passed just as, as it always had. The stranger did not cause any trouble because he had not he, because he did nothing but sleep. फिर उसके बाद जो क्रिसमस ईव का दिन था, जो 24 दिसंबर का दिन था, वो रैमजो आयरन मिल्स में एग्जैक्टली वैसा ही पूरा दिन गुजरा जैसा कि हर साल गुजरता है। और rattrap सेलर ने उनको कोई हार्म, कोई मुसीबत, कोई तकलीफ नहीं पहुंचाई, क्योंकि उसने कुछ नहीं किया, बस पूरा दिन चुपचाप सोता रहा। The whole forenoon he lay on the sofa in one of the guest rooms and slept at one stretch. Forenoon यानी पूरी सुबह, तो 25 दिसंबर क्रिसमस वाले दिन पूरी सुबह वो एक गेस्ट रूम में रखे हुए सोफा पर अपने आप को एक स्ट्रेच में यानी एक पोजीशन में सोता रहा और उसने किसी से कुछ नहीं कहा। At noon they woke him up so that he could have his share of good Christmas fare, but after that he slept again. फिर नून में यानी दिन के टाइम 12 बजे के बाद उसको फिर से उठाया उन लोगों ने कि आओ भाई क्रिसमस लंच खा लो, जो इतना अच्छा अच्छा बनाया है सब खाओ। बस उस टाइम भी उसने किसी से कुछ नहीं बोला, अपना खाना खा के चुपचाप जाके फिर से सो गया।
It seemed as though for many years he had not been able to sleep as quietly and safely as here at Ramsjo. ऐसा लग रहा था उसे देख के कि उसने कई सालों से वो सोया नहीं है, ना ही रेस्ट किया है। तो ऐसा लग रहा था कि रैमजो में आके उसको पीसफुल जगह मिली है और बहुत क्वाइट और सेफ जगह मिली है जहाँ पर वो सुकून से आके पीसफुली सो रहा है, और ऐसा लगा कि सालों से ये सोया ही नहीं, इसलिए इतना सो रहा है। In the evening when the Christmas tree was lighted, they woke him up again and he stood for a while in the drawing room blinking as though he candlelight, uh, as the candlelight hurt him, but after that he disappeared again. तो अभी क्रिसमस ईव ही चल रहा है, दैट मीन्स अभी 25 दिसंबर नहीं आया है। तो वो बताते हैं, वो बोल रहे हैं कि अभी 24 दिसंबर है और शाम को जब क्रिसमस ट्री को पूरा लाइटन किया, उसकी लाइट्स ऑन करी, तो उसको फिर से उठाया कि आओ भाई क्रिसमस ट्री आके देखो। वो आया और वो ऐसे ब्लिंक करने लगा, अपनी आंखें ऐसे करने लगा जैसे कि कोई कैंडल लाइट, कोई मोमबत्ती की जो लाइट है बिल्कुल उसके आंख के सामने रख ली है। तो वो ऐसा क्यों कर रहा था? क्योंकि अभी भी उसे और तेज़ नींद आ रही थी। बस ये क्रिसमस लाइट्स देख के वो फिर से डिसअपियर हो गया, यानी फिर से सोने चले गया। 2 hours later he was aroused once more. He then had to go down into the dining room and eat the Christmas fish and porridge. फिर 2 घंटे बाद उसे फिर से उठाया गया कि भाई उठो, अब अपना क्रिसमस डिनर खाओ, जो भी फ़िश बनाई है क्रिसमस की स्पेशल फ़िश है, जो पॉरेज बनाई हुई है, यानी जो क्रिसमस स्पेशल खिचड़ी और ये सब बनाया है, ये सब आओ डाइनिंग रूम में बैठो और खाओ। As soon as they got up from the table, he went around to each one present and said thank you and good night. But when he came to the young girl, she gave him to understand that it was her father's intention that the suit which he wore was to be a Christmas present. He did not have to return it. फिर जैसे ही डाइनिंग टेबल पे आके उसने अपने खाना फिनिश किया, डिनर फिनिश किया, वो उठ के जो भी लोग वहाँ प्रेजेंट थे, यानी जो डॉटर है, जो फादर है, आयरन मास्टर है, सबके पास गया और जाके थैंक यू बोला और गुड नाइट बोला। थैंक यू क्यों? क्योंकि उन लोगों ने उसकी गलती के बावजूद भी उसे वेलकम किया और क्रिसमस डे एंजॉय करने का मौका दिया। तो सबको उसने थैंक यू बोला, गुड नाइट बोला। और जब वो इस यंग गर्ल के पास आया, यानी आयरन मास्टर की डॉटर के पास आया थैंक यू बोलने, तो वो उसको बोलती कि जो सूट तुमने पहना हुआ है, जो तुमने अटायर पहना हुआ है, ये तुम्हें रिटर्न करने की, हमें वापस करने की ज़रूरत नहीं है, ये मेरे फादर की तरफ से तुम्हारे लिए क्रिसमस प्रेजेंट है, यानी गिफ्ट है। And if he wanted to spend next Christmas Eve in a place where he could rest in peace and be sure that no evil would befall him, he would be welcomed back again. और वो ये भी बोलती है उससे कि अगर अगले साल क्रिसमस पर तुम्हें ऐसा लगे कि तुम्हें पीसफुली शांति से किसी एक जगह पर जाके क्रिसमस एंजॉय करना है, फेस्टिवल को एंजॉय करना है, तो हम तुम्हें फिर से वेलकम करते हैं, अगले, तुम अगले साल भी आके क्रिसमस हमारे साथ एंजॉय कर सकते हो।
The man with the rat traps did not answer anything to this. तो उसकी इस बात से रैट ट्रैप सेलर ने कोई जवाब नहीं दिया। He only stared at the young girl in boundless amazement. Boundless यानी कि लिमिटलेस, लिमिटलेस, और अमेजमेंट यानी कि वंडर या सरप्राइज। तो रैट ट्रैप सेलर ने कोई जवाब नहीं दिया उस गर्ल की इस बात का, बस वो कम्प्लीटली बाउंडलेस अमेजमेंट यानी सरप्राइज होकर उसको कंटिन्यूसली घूर घूर कर देखने लगा कि ये कितनी अच्छी लड़की है कि ये मुझे मेरी गलती के बाद भी मुझे यहाँ रहने को दिया, अपने फादर से मेरे लिए डिस्कशन किया और मुझे सूट भी गिफ्ट कर दिया कि तुम्हें रिटर्न करने की ज़रूरत नहीं है। ऑल्सो मुझे अगले साल के लिए और हर साल क्रिसमस पर आने के लिए इन्वाइट भी कर रही है। The next morning the iron master and his daughter got up in good season to go to the early Christmas service. Their guest was still asleep and they did not disturb him. फिर अगली मॉर्निंग आई, यानी 25 दिसंबर यानी मेन क्रिसमस का जो दिन है वो आ गया। उस दिन सुबह सुबह टाइम पर आयरन मास्टर और उनकी डॉटर उठ गए और वो क्रिसमस प्रेयर करने के लिए चर्च चले गए। उन्होंने आयरन rattrap सेलर को नहीं जगाया क्योंकि उनको लगा कि वो हमारा गेस्ट है, सो रहा है, उसे डिस्टर्ब नहीं करते, और वो वहाँ पे जाके अपनी सर्विस के लिए यानी कि क्रिसमस प्रेयर करने के लिए चर्च चले गए दोनों। When at 10 o'clock they drove back from the church, the young girl sat and hung her head even more dejectedly than usual. Dejectedly यानी बहुत सैड थी वो और डिसअपॉइंटेड थी। जब 10 बजे अपनी प्रेयर कंप्लीट करके आयरन मास्टर और उनकी डॉटर चर्च से वापस घर की तरफ लौट रहे थे, तब जो आयरन मास्टर की जो डॉटर है एडला, उसका चेहरा बिल्कुल दुख में और डिसअपॉइंटमेंट की वजह से यानी कि गुस्से में भी मे बी आप कह सकते हो, चेहरा उसका लटका हुआ था। क्यों लटका हुआ था उसका चेहरा? At church, she had learned that one of the old crofters of the ironworks had been robbed by a man who went around selling rat traps. तो जब वो चर्च में गए तो उन्हें वहाँ पे किसी के मुंह से सुनने को मिला कि ओल्ड क्रॉफ्टर जो है, जो काफ़ी सालों पहले रैमजो आयरन वर्क्स में काम करता था, उसके घर चोरी हो गई है और एक इंसान जो कि इधर उधर घूमता रहता है, रैट ट्रैप सेल करते रहता है, उसने उनके घर पे चोरी की है। और ये सुन के जो आयरन मास्टर और उनकी डॉटर है वो शॉक हो गए क्योंकि वही रैट ट्रैप उस वक्त उनके घर पे अकेला था। Yes, that was a fine fellow you let into the house, said her father. I only wonder how many silver spoons are left in the cupboard by this time. तो अब आयरन मास्टर बहुत गुस्सा हो गए और उन्होंने अपनी बेटी पर चिल्लाए और कहा कि हाँ, ये वही है रैट ट्रैप सेलर है ना, जैसे तुम घर में रखने चाहती थी, क्रिसमस एंजॉय कराना चाहती थी उसको, अब देख लो वो चोर निकला। और अब तो मैं वंडर करता हूँ, हैरान होता हूँ कि अब पता नहीं घर पे कितने सिल्वर स्पून्स बचे होंगे हमारे घर के कबर्ड में, क्योंकि वो ये कहना चाह रहे हैं कि पता नहीं अब उसने चोरी कर ली, पूरा घर में झाड़ू मार दी, सब साफ सफाई कर दी, अब पता नहीं चम्मच भी बचे होंगे कि नहीं बचे होंगे। तो वो अपनी डॉटर पे बहुत गुस्सा हो रहा था।
The wagon had hardly stopped at the front steps when the ironmaster asked the valet whether the stranger was still there. तो अभी वैगन यानी जो कैरेज था, जो घोड़ा गाड़ी थी जिससे वो लोग चर्च गए थे, वो अभी कम्प्लीटली घर के दरवाजे पर आके रुकी भी नहीं थी और वो लोग उतरे वैगन में से और आयरन मास्टर ने जो वैले उनके घर का सर्वेंट है उससे पूछा कि जो वो गेस्ट है, जो स्ट्रेंजर हमारे घर में रह रहा है, वो अब भी है कि चला गया। He added that he had heard at church that the man was thief. The valet answered that the fellow had gone and that he had not taken anything with him at all. तो वो जो आयरन मास्टर है वो वैले जो उनका सर्वेंट उसको बताते कि हम अभी अभी चर्च से सुन के आए कि वो स्ट्रेंजर एक थीफ है, एक चोर है। तो वैले बोलता है कि वो तो यहाँ से चला गया लेकिन अपने साथ कुछ भी नहीं लेकर गया, वो ऐसे ही चला गया। On the contrary, he had left behind a little package which Miss Will Manson was to be kind enough to accept as a Christmas present. तो वैले उनको बोलता है वो अपने साथ कुछ नहीं लेकर गया है, इनफैक्ट वो बदले में एक पैकेज, एक बक्सा छोड़ के गया, एक बॉक्स छोड़ के गया है जो कि एज अ क्रिसमस प्रेजेंट है मिस विल मैनसन के लिए, यानी कि आयरन मास्टर की डॉटर के लिए क्रिसमस गिफ्ट छोड़ के गया, लेकर कुछ नहीं गया। The young girl opened the package which was so badly done up that the contents came into view at once. तो जो यंग गर्ल है, जो एडला है, उसने इस पैकेज को देखा जो कि बहुत बुरी तरीके से पैक किया गया था और इतनी बुरी तरीके से पैक किया गया था कि जो कंटेंट्स, जो सामान इस पैकेज में रखे गए थे वो ऊपर से ही अंदर से दिख रहे थे कि अंदर क्या रखा है, क्योंकि फटी पुरानी पैकेजिंग करी थी उसने। She gave a little cry of joy, और जैसे ही उसने देखा कि अंदर क्या रखा हुआ है, एडला खुशी से चीख पड़ी। She found a small rattrap and in it lay three wrinkled ten kroner notes. उसके अंदर क्या था, एक रैट ट्रैप रखा हुआ था और उसमें तीन रिंकल टेन क्रोनर के नोट्स जो कि इस तरीके से रिंकल करे हुए, क्रश किए हुए थे, वो इस तरीके से इसमें रखे हुए थे। यानी ये वही पैसे छोड़ के गया था जो उसने ओल्ड क्रॉफ्टर के यहाँ से चुराए थे, वो एज अ क्रिसमस प्रेजेंट किसके लिए देके गया, आयरन मास्टर की डॉटर के लिए। But that was not all. In the rattrap lay also a letter written in large jagged characters. और सिर्फ रैट ट्रैप और पैसे नहीं थे, अंदर एक छोटा सा नोट भी था जो रैट ट्रैप सेलर लिख कर गया था जैग्ड कैरेक्टर्स में। जैग्ड यानी अनयूजुअल, यानी कि ऊपर नीचे, फॉर एग्जाम्पल ऐसे इस तरीके का। तो बुरी सी हैंडराइटिंग में जैग्ड, अनयूजुअल, जो इरेगुलर हो जो होते ऊपर नीचे कैरेक्टर्स में एक नोट भी लिख के गया था वो, किसके लिए, आयरन मास्टर की डॉटर के लिए। Honoured and noble miss, since you have been so nice to me all day long, as if I was a captain, I want to be nice to you in return as I, as if I was a real captain. तो वो क्या लिख के जाता है नोट में, कहता है कि मैं बहुत ऑनर्ड हूँ, यानी बहुत अच्छा फील कर रहा हूँ, बहुत रिस्पेक्टेड फील कर रहा हूँ मिस, क्योंकि तुमने पूरे दिन मेरे, मुझे इतना रिस्पेक्ट किया, मुझे इतनी अच्छी से ट्रीट किया, जैसे कि मैं सच में कोई कैप्टन हूँ। ओके, और वो बोलता है पर अब रिटर्न में मैं अच्छा बनना चाहता हूँ, और जैसे कि एक कैप्टन, एक सोल्जर जो कि बिल्कुल सच्चा होता है, ट्रूथ पे चलता है, सच्चाई पे रास्ते पे चलता है, मैं अब सच में कैप्टन की तरह बिहेव करूँगा और एक रियल कैप्टन की तरह बिहेव करूँगा, इसलिए जो चीज़ें मैंने चुराई हैं वो तुम्हें देकर जा रहा हूँ मैं। For I do not want you to be embarrassed at the Christmas season by a thief, but you can give back the money to the old man on the roadside. तो वो कहता है कि मैं ये पैसे इसलिए वापस करके जा रहा हूँ ताकि मैं तुम्हें ये फील ना करवाऊँ, तुम्हें ऐसा फील ना हो कि अरे मैंने कभी किसी क्रिसमस दिन पर किसी एक स्ट्रेंजर को इनवाइट किया था, वो तो चोर निकला, वो हमें धोखा दे गया। क्योंकि तुम्हें कभी ऐसा फील ना हो मेरी वजह से, इसलिए मैं ये पैसा वापस करके जा रहा हूँ। तुमने मुझसे कितने अच्छे से बिहेव किया, तुम ये पैसे जो है उस ओल्ड क्रॉफ्टर जो कि रोड साइड पे सड़क के किनारे रहता है और वहाँ पर उसको ये पैसे दे देना। Who has the money pouch hanging on the window frame as a bait for poor wanderers. तो वो कहती है, वो कहता है नोट में कि जो मैं पैसे छोड़ के जा रहा हूँ, तुम ये सड़क के किनारे एक ओल्ड क्रॉफ्टर रहता है जिसके घर की विंडो पे एक लेदर पाउच हैंग कर रहा है और उसमें से मैंने पैसे निकाले, तो तुम वापस कर देना। और उससे ये बोलना कि तुमने जो ये हैंग किया हुआ है पैसे का पाउच, ये तुम एक बेट, you know, एक चारे की तरह पुअर वॉन्डरर्स, गरीब भटकने वाले, इधर उधर भटकने वाले लोगों के लिए तुमने ये रखा हुआ है ताकि वो इससे अट्रैक्ट हो रहे हैं और दुनिया के इस ट्रैप में फंस जा रहे हैं, तो तुम ये पैसे उसे रिटर्न कर देना। The rattrap is a Christmas present from a rat who would have been caught in the world's rattrap if he had not been raised to captain, because in that way he got power to clear himself. तो वो इसमें लिख कर जाता है कि ये जो rattrap मैं जो तुम्हें देकर जा रहा हूँ ये एक क्रिसमस गिफ्ट है। किसकी तरफ से? एक रैट की तरफ से जो फंस गया इस वर्ल्ड के rattrap में और उसको इतना रिस्पेक्ट दिया गया, इतनी उसको अच्छे ट्रीट किया गया कि उसको एक लिटरली कैप्टन जैसे ट्रीट किया तुमने, और इस तरीके से उसे पावर मिली, उस इंसान को पावर मिली ताकि वो अपने आप को क्लियर कर पाए, अपने आप को लोगों के सामने सच्चा साबित कर पाए और एक अच्छा इंसान बन जाए। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे जो rattrap सेलर है वो खुद को किससे कंपेयर कर रहा है, उस माउस से जो कि rattrap की तरफ अट्रैक्ट होता है, और वो बता रहा है कि ये दुनिया एक rattrap है। जैसे हम लोग, जैसे एक माउस rattrap से अट्रैक्ट हो जाता है, बेट रखते हो माउस के लिए, चीज़ रखते हैं, मीट का पीस रखते हैं, उसी तरह मैं भी अट्रैक्ट हो गया इस पूरी दुनिया की कंफर्ट्स ऑफ लाइफ से। लेकिन क्योंकि तुमने मेरे साथ बहुत अच्छा बिहेव किया एडला, तुमने मुझे सच में एक कैप्टन जितनी रिस्पेक्ट दी, मुझे पावर मिली कि मैं एक बुरे इंसान से एक अच्छा इंसान बन जाऊं और अपने आप को क्लियर कर पाऊं और अपने आप को ट्रांस, ट्रांसफॉर्म कर पाऊं एक अच्छे इंसान में।
Written with friendship and high regard Captain Von Stale. और लास्ट में वो लिखता है कि जो मैंने लिखा है ये मैंने अपनी दोस्ती के नाते लिखा है और रिगार्ड्स मेरे हैं। और लास्ट में वो अपना नाम क्या लिख के जाता है, कैप्टन वॉन स्टेल। क्यों उसने कैप्टन वॉन स्टेल लिखा? क्योंकि सच में उसको एक कैप्टन की तरह ट्रीट किया गया, उन लोगों ने उसको कैप्टन वॉन स्टेल समझा और तभी उनको उसको इतनी रिस्पेक्ट मिली। और जब उसको रिस्पेक्ट और एक्सेप्टेंस मिली तभी उसने ये पैसे वापस किए। तो बेसिकली उसने अपना नाम कैप्टन वॉन स्टेल लिखा उस लेटर में। So children, with this we come to an end of the explanation of the chapter. I hope आपको चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस चैप्टर के एक्सप्लेनेशन को मैंने टू पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, पार्ट वन एंड पार्ट टू। आप यूट्यूब पे जाके मेरे वीडियो सर्च कर सकते हैं और अगर आपको वीडियो नहीं मिल रहे तो आपको एक छोटा सा स्टेप फॉलो करना है, वो ये है कि आपको गूगल पे जाना है और हमारी वेबसाइट का नाम टाइप करना है जो कि है जो कि है magnet brains डॉट कॉम। और जैसे ही आप हमारी वेबसाइट का नाम टाइप करेंगे इस तरीके का एक पेज आपके सामने आ जाएगा जिसमें सारी क्लासेस मेंशन्ड है, class 12th, eleventh, tenth, ninth, eighth and so on. For example आपको क्लास इलेवेंथ का इंग्लिश देखना है, इंग्लिश के वीडियोस देखने तो आप क्लास इलेवेंथ पर क्लिक करेंगे। जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपके सामने पूरी लिस्ट ऑफ टीचर्स और कौन से सब्जेक्ट्स वो पढ़ाते हैं वो आपके सामने आ जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल क्लास इलेवेंथ की इंग्लिश मैं पढ़ाती हूँ तो आप मेरे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने वो सारी लिस्ट ऑफ वीडियोस आ जाएंगी जो मैं पढ़ाती हूँ क्लास इलेवेंथ में। फॉर एग्जाम्पल आपको हॉर्नबिल बुक चैप्टर वन देखना है और चैप्टर वन है द पोर्ट्रेट ऑफ अ लेडी का इंट्रोडक्शन। आप उस पर जब क्लिक करेंगे तो इस तरीके से मेरी जो वीडियो है आपके सामने प्ले हो जाएगी और आपके लिए ईजिली वीडियो अवेलेबल हो जाएगी। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि अगर यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल रहा है तो डायरेक्टली वेबसाइट पे जाके आप इजीली कैसे मेरे वीडियोस को देख सकते हैं। सो चिल्ड्रन, इसके बाद जो मेरी नेक्स्ट वीडियो आएगी वो होगी the rattrap की समरी और उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड आंसर्स, और वो देखने के लिए स्टे ट्यून्ड एंड तब तक के लिए bye bye and take care.